हेलो फ्रेंड्स, यू आल आर वेलकम एट वेक्टर एजुकेटर्स, मापकी इंग्लिश एजुकेटर्स स्वाधी राठ और स्वागत करती हूँ आप सभी का, आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफर्म वेक्टर एजुकेटर्स पर और आज इस वीडियो में हम लोग Idioms and Phrases का Part 12 करेंगे, इससे पहले के सभी वीडियो हमारे चैनल पर अविलेबल हैं, I hope आप सभी ने वो सारे ही वीडियो देख लिए होंगे, और अगर स्टिल उनमें से कोई भी वीडियो देखना बाकी रह गया है, तो उसे आप हमारे चैन का मतलब हो जाएगा, to carefully think about something, in order to make a decision about what to do next, मतलब आगे क्या करना है, इस चीज के उपर कोई decision लेने से पहले, कोई फैसला लेने से पहले, हर चीज को सोच लेना चाहिए, हर चीज पर विचार विमर्ष कर लेना चाहिए, इस ही को बोलते है, to take stock off, मतलब आगे क्या करने वा imagine, मतलब कलपना करना, अपने मन में ही किसी चीज की, कोई धाधना बना लेना, कोई चित्र बना लेना, option D is to supply, मतलब आपूर्ती करना, supply करना, option C is to survey, to survey का मतलब हो जाएगा, सर्वेक्षण करना, निरीक्षण करना, जांच करना, मतलब लोगों के जो विचार है, उन विच कर लेना, सोच लेना, इसी को पोलते है, to survey, and option D is to attract, मतलब अपनी और किसी को आकरशित करना, तो हमने सभी options जान लिये, और यहाँ पर यह जो हमारे idiom है, to take stock off, इसका सही answer होगा, to survey, मतलब पहले ही कुछ फैसला लेने से पहले, हर चीज का निरीक्षण कर लेना, कैरफुल Straw का मतलब होता है, अवीक और कावडली परसन, मतलब एक बहुत ही कमजोर या फिर कायर इंसान, अब यहाँ पे एक जो मैन है, मतलब जो इंसान है, इंसान को हम लोग बोड रहे है, Straw का मतलब जानते है, कि जो ग्रेन्स वगेरा होती है, जैसे कि वीट और यह सारी जो गेहु की फसल कटती है, तो इसका जो स्टैम होता है, उस स्टैम को ड्राइ कर देते हैं, ताकि वो जो ड्राइ स्टैम है, वो एनिमल्स वगेरा के काम आ सके, तो हिंदी में आपको बोलना चाहूं, तो इसे बोलते हैं भूसा, तो जब गेहु की फसल कट जाती है, तो इसक जहां पर यह जो इंसान है उसकी तुल्ला की गई है अब straw के साथ अब straw कहलो होता है एकडम कमजोर सा वीग सा तो यहां पर एक इनसान है जो कि बहुत कमजोर है और मैंन ओफ श्रॉक का मतलब हो जाएगा एक बहुत कमजोर वीक या फिर कायर व्यक्ति Hope आपको इसका meaning clear है Options की तरफ आ जाते है Option A is a man of no substance मतलब ऐसा व्यक्ति जिसका कोई महत्वही नहीं है जिसका कोई मूल्य नहीं है एकदम महत्वहीन व्यक्ति Option B is a man without means मतलब ऐसा व्यक्ति जिसके पास कोई साधन नहीं है आर्थिक रूप से वो सामर्थ्य नहीं है Option C is a man of character मतलब चरित्रवान व्यक्ति Option D is a generous man मतलब उदार व्यक्ति तो हमने सबी options जान लिये और ये जो हमारा इडियम है A man of straw इसका सही आंसर होगा Option A man of no substance मतलब ऐसा व्यक्ति जिसका कोई महत्व नहीं है एकदम कमजोर है एकदम कायर है उसी को बोलेंगे A man of straw आगे बढ़ते हैं अगले इडियम है To cut someone short अब देखिए To cut someone short का मतलब हो जाएगा To interrupt someone So that they stop talking मतलब किसी को बीच में interrupt करना किसी को बीच में टोक देना मतलब कोई काम पूरा नहीं हुआ और उस काम को पूरा ना होने से पहले ही उस काम को बीच में टोक देना हस्त छेप कर देना इसी को बोलते हैं To cut someone short For example अगर कोई आपसे बात कर रहा है या माली जे बहुत जादा बोस्टिंग कर रहा है मतलब अपने बारे में बहुत बढ़ जर के बाते बता रहा है तो आपको अगर वो चीज अच्छी नहीं लगेगी तो आप बीच में टोक देना या फिर आप उस बात को ही चेंज कर देंगे वो टॉपिक ही चेंज कर देंगे देखिए अबलाइच का मतलब होता है किसी को अपना काम करवाने के लिए बात दे करना मतलब किसी को force करना कि भाई तुम्हें मेरा काम करना ही पड़ेगा इस चीज के लिए बात दे करना force करना इसी को बोलते हैं To अबलाइच समवन Option B is to assist someone मतलब किसी की सहायता करना option c is to interrupt someone मतलब किसी को हस्तचेप करना किसी को टोकना option d is to insult someone मतलब किसी का अपमान करना तो हमने सभी options जान लिये और यह जो एडियम है to cut someone short इसका सही आंसार है option c to interrupt someone मतलब किसी के काम में हस्तचेप करना या फिर टोका टोकी करना आगे बढ़ते हैं अगले इडियम है falling foul off अब इसका मतलब हो जाएगा to come into conflict with मतलब किसी के साथ विवाद में फसना या फिर किसी के साथ लड़ाई जगड़ा करना इसी को मोलेंगे falling foul off options की तरफ आ जाते हैं option A is quarreling with मतलब बातो बातों में किसी से लड़ाई हो जाए उसी को बोलते हैं quarreling with option B is becoming friends with मतलब किसी से दोस्ती होना option C is being honest with मतलब किसी के साथ इमांदार होना and option D is being scared of मतलब किसी से भैबीत होना तो हमने सभी options जान लिए और ये जो इडियम है falling foul off इसका मतलब होता है बातों बातों में किसी के साथ लड़ाई जग्रा हो जाए विवाद हो जाए तो इसका सही आंसर होगा option A is quarreling with आगे बढ़ते हैं अगले इडियम की तरफ अगले इडियम है splitting hairs अब यहाँ पे splitting hairs का मतलब होगा to make petty and unnecessary distinction मतलब छोटी चोटी बातों पे argue करना अब मान लीजिए जो hairs होते हैं hair को अगर आप split करेंगे मतलब बालों को आप अलग-अलग करेंगे तो आप समझ सकते हैं कि जो hair होते हैं वो कितनी fine चीज़े होती है मतलब it is very fine thing आप उसको अलग नहीं कर सकते हैं ऐसे आप distinction तो नहीं कर सकते हैं कि ये बाल अलग तरीके का है ये अलग तरीके का है तो वो एकदम fine चीज़ है और सारे बाल बहुत ज़्यादा similar होते हैं उनमें आप ऐसे difference नहीं बता सकते हैं तो बस यही इसका meaning है कि बहुत small small details के उपर आप argue करने लगें या फिर same चीज़ों के उपर मतलब similar चीज़ों में आप छोटे-छोटे difference निकालने लगें और फिर अंत में जाके क्या होता है अगर ऐसी कोई चीज होती है तो अंत में जाके फिर लड़ाई जगडई होता है तो इन छोटी-छोटी बातों में dispute create करना, विवाद लड़ाई करना इसी को बोलते हैं splitting hairs, options की तरफ आ जाते हैं option A is to be worried मतलब चिंता करना option B is to be venturesome मतलब risk लेना adventure करना option C is to trouble someone मतलब किसी को परिशान करना and option D is to dispute over petty points मतलब चोटी-छोटी बातों के उपर लड़ाई जगड़ा करना, विवाद में पढ़ना तो हमने सभी options जान लिये और यह जो idiom है splitting hairs इसका सही answer होगा option D to dispute over petty points मतलब आप split नहीं कर सकते बालों को, hair को आप split नहीं कर सकते अगर आप ऐसा करना जाएंगे अंतर ढूड़ेंगे similar चीजों में तो फिर अंतर में जाके बस वह होना है विवाद होना है और तो कुछ मिलेगा नहीं तो यही इसका meaning होगा hope आपको यह सभी idioms clear है तो friends आउच मैंने आपके साथ कुछ idioms discuss किये, I hope आप सभी को इन सभी के meaning एकदम से समझ आ गए होंगे अगर still doubt है तो आप वीडियो को repeat करके भी देख सकते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो इसे like कीजिए share कीजिए अपने maximum friends के साथ relatives के साथ और अगर अभी तक हमारा channel subscribe नहीं किया है आप